हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel a pair of knowledge में। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया के बारे में। इसके पहले का जो पार्ट है वह वीडियो पूरा प्लेलिस्ट पे मौजूद है, आप जाके वहां से देख सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए हम अपने टॉपिक को शुरू करते हैं, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया के बारे में। चलिए देखते हैं ऊष्मा ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ठीक। इसको इंग्लिश में कहते हैं Exothermic and endothermic reaction. तो यहाँ पे देखते हैं ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया के बारे में, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं exothermic and exothermic and endothermic reaction के बारे में समझते हैं। देखिए ये जो रिएक्शन है इन दोनों को होने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है, इसलिए इनका नाम रखा गया ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ठीक है। इसमें जो ऊष्माक्षेपी है इसमें ऊर्जा क्या होती है, निर्मुक्त होती है। ऊष्माशोषी में ऊर्जा जो होती है लेनी पड़ती है, तभी जाकर के रिएक्शन पूरा होता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला है हमारा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, इसके बारे में समझते हैं, अर्थात Exothermic Reaction के बारे में। तो नंबर है, नंबर एक आपका है ऊष्माक्षेपी रिएक्शन, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। चलिए देखते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। देखिए जो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है इसका परिभाषा होता है कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऊर्जा मुक्त होती हो, जिसमें ऊर्जा क्या होती हो, मुक्त होती हो, उसे हम क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक। क्षेपी का मतलब ही होता है निकलना, और ऊष्मा जब निकलेगा तो ऊर्जा का भी, ऊर्जा का भी निर्माण होगा। क्लियर हुआ? तो क्या हो जाएगा कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऊर्जा मुक्त होती है या निर्मुक्त होती है उसे हम क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है। या यहाँ ये भी कह सकते हैं कि ऊष्मा निकलती है तो उसे हम क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है भैया। चलिए देखते हैं, एक उदाहरण लेकर के समझते हैं तो हमें अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए इस समय ठंडी चल रही है तो अगल बगल जो है आपके अलाव तो जलाया जाता होगा, जिसके बाद क्या जलता है? कार्बन। जब अलाव जलाया जाता है तो क्या जलता है? कार्बन। सी किसके उपस्थिति में जलता है कार्बन? तो कार्बन किसकी उपस्थिति में जल, जलता है? तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है। तो क्या बन जाता है? कार्बन प्लस ऑक्सीजन मिलकर के क्या बन जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बन जाता है? Carbon dioxide. कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर के क्या बन जाता है? Carbon dioxide. कार्बन, और यहाँ पे ऑक्सीजन क्यों लिए हैं, इसको हम थोड़ा छोटे रूप में देख लेते हैं। देखिए जो कार्बन होता है इसके ऊपर माइनस चार होता है और जो ऑक्सीजन होता है इस पर कितना होता है? टू माइनस होता है। ठीक है, तो इनके दोनों को प्लस माइनस को पूरा करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन को दो लिए हैं, इसलिए यहाँ पे क्या बन जाता है, इसका रिएक्शन क्या हो जाएगा? कार्बन और ऑक्सीजन। ठीक, तो मिल जाएगा, क्या हो जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड। जिसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है? ऊष्माक्षेपी, अर्थात ऊष्मा निकल रहा है, ऊर्जा मुक्त हो रहा है। तो कितना ऊर्जा मुक्त होगा? 94 किलो कैलोरी। कितना? 94 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। ठीक है, क्लियर हुआ आप लोगों का? जब कार्बन कार्बन और ऑक्सीजन मिलते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण होता है, जिसके बाद 94 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। क्लियर हुआ? समझ आ गया होगा आप लोगों को। चलिए आगे देखते हैं ऊष्माशोषी अपक्रिया के बारे में। ठीक है, तो हमारा दूसरा हेडिंग है ऊष्माशोषी अपक्रिया। ऊष्माशोषी अपक्रिया, देखिए यहाँ पे क्या होता था, ऊर्जा मुक्त होती थी, यहाँ पे ऊर्जा की आवश्यकता होगी। इन रिएक्शन को हो, इस रिएक्शन को होने के लिए किसकी आवश्यकता होगी? ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो हम नंबर दो लिखते हैं और क्या हो जाएगा? ऊष्मा, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अपक्रिया। अब ऊष्माशोषी में क्या हो जाएगा, इसका परिभाषा देख लेते हैं। ऊष्माशोषी यानी ऐसी रासायनिक अपक्रिया जिस, ऐसी रासायनिक अपक्रिया जिसको होने के लिए, ऐसी रासायनिक, ऐसी रासायनिक अपक्रिया जिसको होने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे हम क्या कहते हैं? ऊष्माशोषी अपक्रिया। क्या कहते हैं? ऊष्माशोषी अपक्रिया। ठीक, तो जो भी रिएक्शन होगा उसके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होगी। ठीक, जब ऊर्जा की आवश्यकता होगी तो जैसे हमें लोग उदाहरण लेके समझ लेते हैं, क्या? नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन। ठीक, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जब लेते हैं तो किसका निर्माण होता है? नाइट्रिक ऑक्साइड का। किसका निर्माण होता है? नाइट्रिक ऑक्साइड का निर्माण होता है। जिसके बाद, जिसके बाद हमें इस, इस रासायनिक अपक्रिया को होने के लिए 45 किलो कैलोरी यानी 45, 45 किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कितना? 45 किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ठीक है, चलिए इसी तरीके से एक उदाहरण से और समझ लेते हैं कि लगभग जो ऊष्माशोषी अपक्रिया होती है वो क्या होती है, थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए इसमें ज्यादा कुछ है नहीं, ठीक, बस इतना है कि यहाँ पे ऊष्मा हमें प्राप्त हो रही है अर्थात ऊर्जा हमें मिल रहा है और यहाँ पे ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है इन रिएक्शन को होने के लिए, बस इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। ऊष्माशोषी में ऊर्जा की आवश्यकता है और यहाँ ushmakshepi में ऊर्जा मुक्त हो रही है। ठीक है, क्लियर। तो देखिए carbon plus sulphur, carbon plus sulphur, इसको गंधक भी कहते हैं। ठीक, का, जब इन दोनों का अपक्रिया कराया जाता है कार्बन का और सल्फर का, तो क्या बनता है? कार्बन डाइसल्फाइड। कार्बन डाइसल्फाइड का निर्माण होता है और इसमें लगभग बीस हजार, कितना? बीस हजार किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कितना? बीस हजार किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जब कार्बन और सल्फर आपस में मिलकर के कार्बन सल्फेट का निर्माण कर लेते हैं तो बीस हजार किलो कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। क्लियर हुआ? तो हमें लगता है आप लोगों को ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अपक्रिया समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे चलेगा आपका ऑक्सीकरण और अपचयन, अगले वीडियो में पढ़ेंगे अच्छी तरीके से। कोई अगर दिक्कत है तो आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।